अक्सर जब हम अपने किचन में देसी कोई भी रेसिपी बनाते हैं ना तो उसके मसाले बिल्कुल देसी तरीके से, पारंपरिक तरीके से तैयार करते हैं, जिसमें मेथी, सरसों के बीज, हींग और जैसे जीरा, हल्दी, मिर्च पाउडर ये सब ज़रूर रहता है, लेकिन थोड़ा सा अलग-अलग तरीके से उसको पीसा जाता है और ख़ास करके सिलबट्टे पे ज़रूर पीसा जाता है। लेकिन अब जो है ना फ्लैट में वो सुविधा नहीं रह गई है तो लोग मिक्सी में ही पीसते हैं। तो चलिए आज बनाते हैं बहुत ही यूनिक सब्जी और ये सब्जी जो है ना मेरे किचन से ये पहली बार मैं आपको दिखा रही हूँ और ये रेसिपी आपको कहीं नहीं मिलेगी, कितना भी यूट्यूब पे सर्च कर ले। तो चलिए इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैं लूँगी मसूर की दाल। मसूर की दाल देख ले क्वान्टिटी आपको कितने लोगों के लिए बनाना है। तो यहाँ पर एक कटोरी में मसूर का दाल ले रही हूँ। बहुत और मेरे यूट्यूब चैनल में ना बहुत ही यूनिक एकदम अलग तरीके से आपको देसी सब्जी की रेसिपी मिल जाएगी, जिस जो सब्जी मेरे बहुत सारे वायरल भी हुए हैं, लोगों ने काफ़ी पसंद किया है। जैसे Noni sag ki sabji, पोई पत्ता की सब्जी बनाते तो सब लोग हैं, लेकिन मेरे किचन में थोड़ा सा जायका आपको अलग मिलेगा। तो चलिए Masoor dal को हम पाँच से छः पानी से धो लेंगे। कई बार क्या होता है ना, दाल में भी छोटे-छोटे मिट्टी रहते हैं, तो फुलाने से पहले जो है ना इसको अच्छी तरह से धो लें और इसको हम चार से पाँच घंटा के लिए पानी में डाल करके छोड़ देंगे, सोख कर देंगे। तो ये रात को मैं खाना वाना बना करके और इसको मैं फूलने के लिए डाल दी हूँ कि, कि सुबह जो भी लंच थाली तैयार करती हूँ तो बनाने में ईजी हो। तो चलिए इसको मैं एक कोना में रख देती हूँ और मॉर्निंग में फिर इसे मैं पीसूँगी। और यहाँ पर देखिए ये है मॉर्निंग का टाइम और सुबह का ब्रेकफास्ट बनाने के बाद मैं अक्सर अपना लंच थाली तैयार करती हूँ, जो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो यहाँ पर अब मैं लंच थाली तैयार कर रही हूँ। तो उसके लिए देखिए ये जो Masoor dal है ना, तो इसको फिर से एक पानी से हम धो लेंगे। उसके बाद इस तरह से प्लेट लगा करके सारे पानी को मैं निकाल दूँगी। और इसको पीसने के लिए ना एकदम पानी मतलब नहीं डालना है, तभी कोई भी सब्जी जैसे हम लोग बनाते हैं ना, थोड़ा सा आपको मतलब ध्यान देना है और पेशेंस के साथ बनाना है, तो वो सब्जी बहुत अच्छा बनता है। तो यहाँ पर चलिए ये Masoor dal का सारा पानी हम निकाल लिए हैं। और यहाँ पर मेरे फ्रेश पालक है और जब भी मार्केट से पालक लेकर के आते हैं मिस्टर वर्मा, तो मैं सारा सब्जी धो धो करके रखती हूँ और ये पालक भी मैं धो करके रख दी हूँ। ये छोटा पत्ता वाला पालक है, कोई सा भी पालक ले सकते हैं। जैसे एक कटोरी मेरे पास मसूर का दाल है तो मैं ढाई सौ ग्राम यहाँ पर पा, पालक ले रही हूँ। आप ढाई सौ ग्राम दाल की क्वांटिटी ही मान करके चलिए, इक्वल हम लेंगे। और इसको चलिए एक पानी से मैं धो लेती हूँ। लेकिन जो भी सब्जी धोते हैं, चाहे दाल वगैरह धोते हैं ना, तो इसका पानी आप पेड़ पौधे में डाल दें, इससे बहुत जल्दी ग्रो होते हैं। और बहुत सारे सब्जी के छिलके वगैरह भी मैं डाल करके पानी में रख देती हूँ और फिर मैं पंद्रह दिन के बाद उसका पानी भी पेड़ पौधे में डालती हूँ। तो ये सब जो होता है ना नेचुरल खाद होते हैं। बहुत सारे किचन गार्डन भी मैं लगाई हूँ छोटे से बालकनी में, तो ये पानी चलिए मैं पेड़ पौधे में डाल देती हूँ। और ये सब्जी की वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई है क्योंकि कोई भी हम देसी सब्जी बनाते हैं ना तो वो विस्तार से दिखाएंगे तभी आप लोगों को समझ में आएगा।
तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा। और यहाँ पर चलिए गुलाब मैं डाल देती हूँ, जो भी मैं सब्ज़ी वगैरह धोती हूँ तो सारे पेड़ पौधे में डाल देती हूँ। तो चलिए यहाँ पर ये जो Masoor dal है ना तो इसको हम पीस लेंगे, लेकिन पीसने में एकदम पानी नहीं डालना है। और अभी क्योंकि छोटी छोटी टिप्स को आप फॉलो कीजिएगा ना तो सब्ज़ी का स्वाद आपको बहुत दिन तक याद रहेगा, अगर थोड़ा सा ट्रिक के साथ बनाए, थोड़ा टिप्स के साथ बनाए। यहाँ पर चार से पाँच कलियाँ लहसुन की है और एक हरी मिर्च है, थोड़ा सा वन पिंच अदरक है। तो सबको हम एकदम पीस लेंगे, एकदम फाइन आपको पीसना है, एकदम पेस्ट तैयार करना है। और लगे कि हाँ थोड़ा सा पानी डालने की ज़रूरत है, एक से दो चम्मच आप डाल सकते हैं। और चलिए यहाँ पर ये पीसने के बाद एक बर्तन में मैं निकाल लेती हूँ। देखिए इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए और एकदम फाइन पेस्ट जैसा तैयार करना है। और एक बर्तन में हम निकाल लेंगे। और Masoor dal की भी रेसिपी मैंने शेयर की है और Masoor dal के तीन से चार तरह की सब्ज़ी की रेसिपी मेरे यूट्यूब चैनल भी मिल जाएगा। मैं स्टोरी में लिंक डाल दूँगी तो वहाँ से भी आप लोग विजिट कर लेंगे। तो यहाँ पर चलिए एक बर्तन में मैं निकाल देती हूँ। देसी खाना बनाती हूँ, देसी तरीके से बनाती हूँ और देसी स्वाद के साथ बनाती हूँ। और यहाँ पर चलिए उसी जार में हम पालक को भी पीस लेंगे। एक चम्मच अगर लगे कि पानी की ज़रूरत है तो आप डाल सकते हैं, लेकिन ये जो मतलब बैटर तैयार कर रही हूँ ना तो उसका एकदम पतला घोल नहीं होना चाहिए। और चलिए इसको उसी बर्तन में निकाल लेंगे जिस बर्तन में हम Masoor dal पीस के रखे हैं। तो Masoor dal में मैं हरी मिर्ची, अदरक और जो लहसुन का मैं फ्लेवर डाली हूँ, इससे जब आप सब्ज़ी बनाएंगे ना तो उसका टेस्ट अंदर से उसका अलग स्वाद आएगा। तो जो भी मैं इस तरह की सब्ज़ी बनाती हूँ तो उसमें मैं ज़रूर लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का मैं फ्लेवर डालती हूँ। और यहाँ पर डालूँगी स्वाद के अनुसार नमक, और नमक थोड़ा हल्का ही रखें क्योंकि ग्रेवी में भी नमक पड़ेगा, और थोड़ा सा हल्दी, और कोई मसाले नहीं डाल रही हूँ। और क्योंकि देखिए ये सब देसी सब्जी का अपना एक अलग स्वाद होता है, इसमें बहुत ज़्यादा मसाला डाल करके जो होता है ना उसका एकदम इसका जो है ना पालक और जो Masoor dal का जो टेस्ट है ना वो अलग हो जाएगा। तो इसमें मैं कोई मसाला नहीं डाल रही हूँ। अगर आपको लगे कि हाँ इसमें थोड़ा सा गरम मसाला है, लाल मिर्च पाउडर है, तो आप अपने अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डालती हूँ। और इसको बहुत अच्छी तरह से फेंटना है और जितना फेंटेंगे ना उतना ही ये फ्लफ़ी बनेगा। तो एक ही डायरेक्शन में फेंटे, इसका भी एक मतलब होता है ट्रिक कि जैसे कढ़ी पकौड़े भी वगैरह भी बनाते हैं ना तो एकदम एक ही डायरेक्शन में फेंटेंगे ना तो वो बड़ी जो है ना एकदम फुल फुल के डबल होती है। इसी तरह जो आज मैं सब्ज़ी दिखाने वाली हूँ ना तो ये भी एकदम थोड़ा सा बैटर से ये डबल बनेगा। तो ये सब थोड़ा थोड़ा टिप्स जो है ना उसको ज़रूर फॉलो कर लें। तो चलिए बहुत अच्छी तरह से इसको फेंटने के बाद मैं चढ़ा देती हूँ गैस पे तावा। और तावा जो है ना लोहे का तावा है, ये देसी तरीके से जो हम लोग रोटी बनाते हैं ना, आजकल बहुत सारे नॉन स्टिक के तावा भी आ गए हैं जिसमें मतलब बिना तेल डाले ही बहुत सारे मतलब बन जाते हैं पूरी पराठे। तो देखिए मैं लोहे के तावा जो, क्योंकि मैं देसी खाना दिखाती हूँ, लोहे के तावा में ही मैं बनाती हूँ सारा कुछ। तो यहाँ पर डाल देना है सरसों का तेल और चारों तरफ से जो फैला देना है। और इस बैटर को और डाल देना है। तो देखिए इसमें ऐसा नहीं है कि बहुत पतला हम बनाएंगे या बहुत मोटा बनाएंगे, तो ये साइज़ के ऊपर है। तो चलिए इसको मैं डाल करके दिखाती हूँ कि किस तरह से बनाना है। तो तेल जब एकदम से तावा में अच्छी तरह से धुआं होने लगे, उसके बाद गैस का फ्लेम को कम कर देना है। और चलिए अब इसको दो कलछल में डालूंगी और इसको हाथ से भी फैला दें। और चलिए चारों तरफ से ये आ, मैं डाल देती हूँ। और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख लें, मैं फिर से बोलना चाहूँगी कि किस तरह से है। बहुत ज़्यादा पतला बना देंगे ना तो ये सब्ज़ी जो है ना ग्रेवी में घुल जाएगा। और चाहे तो आप इसी तरह से चिल्ला बना के ऊपर से प्याज वगैरह डाल करके भी खा सकते हैं, लेकिन ये सब्ज़ी ना गरम चावल के साथ बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए इसको चारों तरफ से हम फैला देंगे। अगर लगे कि हाँ हाथ से भी आप फैलाते हैं तो हाथ का भी आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आ जाते हैं कि हाथ से चावल लगाती है, तो देखिए हाथ से चावल लगाती हूँ तो हाथ से भी तो लोग खाते हैं ना, हाथ से मतलब खाते हैं, ऐसा नहीं है कि लोग स्पून से ही खाते हैं। देसी खाना हाथ से ही लगाया जाता, हाथ से ही खाया जाता है। तो चलिए ये एक तरफ से सीख गया है तो दूसरी तरफ से फिर इसको हम पलट देंगे। चाहे तो इसे तेल में फ्राई करें और नहीं तो इसी तरह से रहने दें। ये पालक जो है ना ये काफ़ी हेल्दी है और चाहे तो तावा में ही थोड़ा और तेल डाल डाल कर थोड़ा सा क्रिस्पी बना ले। और इसका साइज़ देखिए मैं इस तरह से बना लूँगी। बेसन के चिल्ले वाली जो सब्ज़ी बनती है ना मछली वाली, तो इसी तरह से कटिंग होती है। तो इसी आप चाहे देख लीजिए, जैसा डिज़ाइन हो आपका कटिंग कर लें। और थोड़ा थोड़ा तेल डाल डाल करके मैं तावा पे ही इसको सेक लूँगी। लेकिन इसके जो मसाले हैं ना बिल्कुल मैं देसी तरीके से तैयार करूँगी। तो चलिए ये हो गए हैं। और जितने पर्सन के लिए आपको बनाना है आप देख लीजिए कितने लोगों के लिए बनाना है, उसी के अकॉर्डिंग आप जो है ना इसका बैटर तैयार करें। तो इसका देख रहे हैं ना कलर कितना अच्छा है। चाहे तो आप ऐसे भी खा सकते हैं, ये बहुत ही हेल्दी जो रेसिपी है। तो कभी-कभी मैं बेटे के लंच में भी दे देती हूँ पनीर वगैरह डाल करके ऊपर से। और ये देखिए थोड़ा सा मैं इसको क्रिस्पी बनाई हूँ तो तेल डाल डाल करके। तो चलिए ये सारा जो है ना मेरा चीला बन करके तैयार है। और इसकी कटिंग इस तरह से करने के बाद चलिए अब मैं चढ़ा देती हूँ कढ़ाई। उसके पहले चलिए इसको एक प्लेट में हम निकाल देते हैं। तो देखिए ये वाला जो है ना मैं पहले वाला तो थोड़ा सा ज़्यादा ते, तेल डाल डाल करके मैं थोड़ा ज़्यादा क्रिस्पी बना ली हूँ। और चलिए अब इसके मैं मसाले दिखाती हूँ। तो मेंशन भी कर रही हूँ, जिसमें एक चम्मच जीरा है, एक लहसुन है, वन पिंच अदरक है, थोड़ा सा काली मिर्च है। और लहसुन को छील लें और नहीं तो ऐसे भी पीसेंगे तो फाइन पेस्ट तैयार हो जाता है। और उसके साथ इसमें डालूंगी दो बड़े चम्मच सरसों के दाने। चाहे तो काला वाला राई भी ले सकते हैं, राई की भी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। तो यहाँ पर दो चम्मच सरसों के दाने हैं, सबका पेस्ट तैयार कर लेना है। तो जो भी देसी सब्ज़ी बनाती हूँ ना तो मैं सरसों के मसाले में ही बनाती हूँ। और चलिए इसको एक हम बर्तन में निकाल लेते हैं। और जो सरसों के मसाले भूनने का भी तरीका होता है, सरसों के मसाले कई बार ऐसे कमेंट्स भी आ जाते हैं कि आप बहुत ज़्यादा भून दिए, तो जो लोग वीडियो पूरा नहीं देखते हैं उन्हीं का इस तरह से कमेंट्स आता है। तो आप लोग प्लीज़ फुल वॉच कीजिए। और यहाँ पर मैं तीखा के अनुसार डाल दूँगी लाल मिर्च और हल्दी और सब मसाले को अच्छी तरह से मिला लेना है। और इससे क्या होगा ना कि जब तेल में डालेंगे ना तो ये अलग से जलेगा नहीं। तो चलिए फिर से मैं डाल देती हूँ सरसों का तेल। सरसों के तेल में ही जो देसी खाना होता है सरसों के तेल में ही बनते हैं। और एक चम्मच में डालूँगी पंचफोरन। पंचफोरन ज़रूर डालें, इसमें सौंफ रहती है, मेथी, सब का एक अलग जो होता है ना फ्रेगरेंस और खुशबू आती है। और दो देसी मिर्च और दो तेज़पत्ता डालूँगी। मेंशन भी कर रही हूँ सारे मसाले। जब ये तेल में अच्छी तरह से चटकने लगे तो हम क्या करेंगे, मसाले डाल देंगे। तो जो सरसों के और जो भी सरसों के मसाले होते हैं ना तो उसका भी भुनने का तरीका होता है, तो मैं दिखाती हूँ। तो देखिए ये तेल में जो भी मसाले हैं मैं डाल दूँगी और गैस का फ्लेम एकदम कम कर दे। सरसों के मसाले तेज़ आंच में नहीं भूनना, इसके इससे क्या होगा ना स्वाद कड़वा हो जाएगा। उसके बाद मैं इसमें डाल दी हूँ आधा कटोरी गर्म पानी और ये मसाले बस आपको तेल में पकाना है और तेज़ आंच में इसको भूनना नहीं है, नहीं तो स्वाद कड़वा हो जाएगा। और इसमें चलिए जब तक ये ग्रेवी में ये उबाल आ रहा है तब तक इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक कम ही डालें, ऑलरेडी जो चीले हैं ना उसमें नमक है। और तब तक एक मैं देसी टमाटर काट लेती हूँ। कई बार ऐसा होता है ना लोग प्यूरी बना के टमाटर को डाल देते हैं, लेकिन देसी जो भी खाना होता है ना तो टमाटर को ग्रेवी के साथ पकाया जाता है, उसका स्वाद और प्यूरी का स्वाद में बहुत अंतर आ जाता है। तो चलिए यहाँ पर एक देसी टमाटर है, टमाटर की मात्रा को आप बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा कम क्वांटिटी बना रही हूँ, इसीलिए एक देसी टमाटर बहुत है। तो इसको एकदम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लूँगी। और ये जो सब्ज़ी बनती है ना तो टमाटर को बहुत ज़्यादा जो है ना इसका प्यूरी नहीं तैयार करना है। ये टमाटर बस सरसों के ग्रेवी में गलना चाहिए, बस इतना ही ध्यान रखें। और चलिए इसको मैं डाल देती हूँ। और अब क्या करना है, एक बार चला करके ना और तेल में एकदम ये पकता रहेगा, क्योंकि देखिए थोड़ा सा ग्रेवी है, अगर तेज़ आंच में भूनेंगे तो ये एकदम से जलने लगेगा। तो चलिए अब इसको मैं ढक देती हूँ। ढक ढक करके ये जो है ना टमाटर को मैं पकाऊंगी। लगे कि ये जैसे ग्रेवी कम हो गया तो थोड़ा सा और इसमें पानी डाल दें और एकदम से धीमी आंच करके और एकदम से ढक दें। और बीच-बीच में आप चेक भी करते रहें कि आपका ग्रेवी सूखा तो नहीं है। तो देखिए ये ऊपर से तेल जो है ना सेपरेट होने लगे हैं और धीरे-धीरे सरसों के मसाले जो है ना तो ये पकने भी लगे हैं। और डायरेक्ट आप बिना पानी डाले सरसों भुनिएगा ना तो एकदम स्वाद में फ़र्क हो जाएगा, कड़वा कड़वा स्वाद लगने लगता है। तो देखिए ये ग्रेवी जो है ना बिल्कुल बन करके तैयार है। तो जितने भी हम बनाए हैं चिल्ले और उसको क्या करेंगे कि इसमें डालेंगे और एक एक करके आप डाल दें। और देखिए इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है, एक तो हेल्दी भी है, पालक का भी फ्लेवर आ रहा है।
और चाहे तो पालक बॉयल करके भी पीस करके आप डाल सकते हैं, लेकिन मैं कच्चा ही पालक डाली हूँ और इससे इसका स्वाद बहुत टेस्टी आता है। तो चलिए मसाले में इसको मैं लपेट दूँगी और उसके बाद ना इसमें आधा कटोरी मैं डालूँगी गर्म पानी ऊपर से। कोई भी सब्ज़ी बनाती हूँ तो उसमें मैं गर्म पानी ही यूज़ करती हूँ, ठंडा पानी से थोड़ा सा स्वाद में फ़र्क आ जाता है। और बस इसमें अब धीमी आंच पर एक उबाल आने देंगे। इधर मेरा चावल भी चढ़ा हुआ है, इसमें और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। और यकीन मानिए ये सब्ज़ी एक बार बना करके देखिए, इतना स्वादिष्ट लगेगा ना। और चलिए इसको पाँच मिनट के बाद हम चेक करते हैं और पाँच मिनट के बाद ये सब्ज़ी में उबाल आने लगेगा और उसके बाद इसको क्या करेंगे, गैस का फ्लेम को हम बंद कर देंगे। और कोई भी सब्ज़ी बनाते हैं ना तो पाँच से दस मिनट के बाद आप प्लेट में निकालें, सर्व करें और पाँच से दस मिनट के बाद ना इसका स्वाद और भी दुगना हो जाता है। और ये जितना थोड़ा सा बासी भी हो जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बहुत टेस्टी लगता है। और मैं कई बार मतलब बनाई हूँ, लेकिन ये पहली बार मेरे चैनल पे और आप लोगों के सामने मैं दिखा रही हूँ। I hope कि आज की रेसिपी बहुत पसंद आई होगी, देसी सब्जी है। वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर कर दे। जिन्होंने मेरी वीडियो को शेयर किया है उनके लिए दिल से धन्यवाद है। और यहाँ पर गर्मा गर्म चावल, सलाद और ये सब्जी, और इसमें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। मिलती हूँ कल एक अच्छे से रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।